हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो देखिए, यहाँ पे हम नरसा बनाएँगे, उसके लिए हम गुड़ जो है ले लिए हैं और इसमें हम दो चम्मच के करीब पानी डाल देंगे। इसको अच्छा से हम गुड़ को मिक्स करते हुए अच्छा से इसको पिघलने देंगे। तो यहाँ पे हम आज चावल का आटा से बनाएँगे। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और बनाना बहुत ही आसान होता है। तो देखिए, गुड़ को इस तरह से हम चलाते हुए पका लेंगे। इसमें गुड़ में तार वगैरह की ज़रूरत नहीं होता है, सिर्फ़ गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाना चाहिए। तो देखिए, गुड़ जो हमारा अच्छे से हो गया है, इसमें हम चावल का आटा डाल देंगे। तो इसी कटोरी से मैंने गुड़ भी डाली थी और यहाँ पे एक कटोरी चावल ली के आटा है ये। इसमें थोड़ा सा हम तिल डाल देंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे तिल डाल दिए एक चम्मच के करीब। बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनता है तिल से तो इस तरह से हम मिक्स करते हुए चला लेंगे। ज़्यादा नहीं, पतला भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। तो ये देखिए, इस तरह से हम इसको निकाल लेंगे, ठंडा कर लेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे हम चेक करेंगे। तो ये इधर हम तेल भी गर्म हमारा हो गया है और ये जो मैंने निकाली थी तो इसमें ज़्यादा गर्म भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा ठंडा भी नहीं होना चाहिए। इस तरह से इसको हम बना लेंगे। थोड़ी सी से तेल लगा के हाथों से इस तरह से हम दबाते हुए बना लेंगे। तो हमारे यहाँ इसको अरसा बोलते हैं और आप लोग इधर क्या बोलते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो देखिए, तेल भी हमारा गर्म हो चुका है। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे, नहीं तो अरसा जो है जल जाएगा। ये देखिए, इस तरह से हम डाल देंगे।
इसको दोनों तरफ़ से पलटते हुए गोल्डन होने तक पका लेंगे। ये देखिए, बहुत ही नरम रहता है तो इसको अच्छे से पलटना चाहिए, नहीं तो ये क्या होगा, टूट जाएगा। देखिए। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा से पक चुका है और गुड़ से बनाए हैं, इसलिए ब्राउन ब्राउन अच्छा लगता है, काफ़ी टेस्टी होता है। तो ये देखिए पक चुका है, इसको हम निकाल लेते हैं। इसी तरह से सारा हम बना के रेडी कर लेंगे। ये देखिए। तो ये देखिए यहाँ पे सारा बन के रेडी हो गया है। वीडियो कैसी लगी? वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।